स्वागत है हमारे चैनल Nabh Arsh Gyan Kunj में, जहां हम आपको इतिहास की अनकही कहानियों से रूबरू कराते हैं। आज हम एक ऐसी कहानी लाए हैं जो सत्ता की भूख, क्रूरता और आत्म-विनाश के गहरे अंधेरों में डूबी हुई है। ये कहानी है अडोल्फ हिटलर की, जिसने एक राष्ट्र को विश्व युद्ध की भयंकर लहरों में धकेल दिया। अडोल्फ हिटलर एक सत्ता के उभार और पतन की कहानी। 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी की एक ठंडी सुबह ऑस्ट्रिया के छोटे से शहर ब्राउनाउ में एक ऐसा बालक जन्मा जिसने बड़े होकर पूरी दुनिया को अपने कदमों तले रौंदने का सपना देखा। उसका नाम था अडोल्फ हिटलर। उसके पिता अलोइस हिटलर एक कठोर और अनुशासनप्रिय व्यक्ति थे, जबकि मां क्लारा को अपने बेटे पर बेहद प्यार था। इसी स्नेह और कठोरता ने हिटलर के भीतर कठोरता और भयंकर क्रोध का बीज बोया, जो बाद में एक विनाशकारी पेड़ बन गया। जैसे जैसे हिटलर बड़ा हुआ, उसकी एकमात्र ख्वाहिश थी कि वह एक महान चित्रकार बने। वियना की गलियों में उसने कला को लेकर बड़े बड़े सपने बुने, परंतु कला अकादमी ने उसके हर प्रयास को नकार दिया। इन असफलताओं ने उसके दिल में गुस्से का एक ऐसा लावा भर दिया जो समाज और व्यवस्था के प्रति हीन भावना में बदल गया। वियना की सड़कों पर संघर्ष करता हिटलर अब एक अलग, एकाकी जीवन जीने लगा, जिसमें न कोई मित्र था, न ही कोई सहारा। फिर आया 1914 का साल, जब प्रथम विश्व युद्ध ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया। हिटलर जर्मनी की सेना में शामिल हुआ, जहां उसने असाधारण वीरता दिखाई। युद्ध ने उसके भीतर के राष्ट्रवादी जुनून को और गहरा कर दिया। 1918 में जर्मनी की पराजय ने हिटलर को एक गहरी ठेस पहुंचाई और उसके मन में एक नया सपना उभरने लगा, जर्मनी को फिर से महान बनाने का सपना। युद्ध के बाद के वर्षों में हिटलर ने राजनीति की ओर रुख किया और नाजी पार्टी से जुड़कर अपने विचारों का प्रचार प्रसार करना शुरू किया। म्यूनिख की सड़कों पर उसकी जोशीली आवाज़ अब लोगों के दिलों में घर करने लगी। उसके भाषणों में एक आकर्षण था, एक ऐसा आकर्षण जिसने हिटलर को धीरे धीरे एक शक्तिशाली नेता बना दिया। 1923 में उसने बियर हॉल पुश विद्रोह की कोशिश की, लेकिन असफल होने पर उसे जेल हो गई। इस असफलता ने भी उसे हिलाया नहीं, बल्कि उसने जेल में अपनी विचारधारा को और स्पष्ट किया और मीन कैम्फ नामक किताब लिखी। 1933 में नाजी पार्टी के समर्थन से हिटलर जर्मनी का चांसलर बना। धीरे धीरे उसने लोकतंत्र को खत्म कर तानाशाही की स्थापना की। अब उसका सपना था आर्यन जाति का एक शुद्ध राष्ट्र, और इसके लिए उसने यहूदियों और अन्य अल्पसंख्यकों को अपने अत्याचारों का शिकार बनाया। होलोकॉस्ट की क्रूरता और हिटलर की अमानवीयता ने लाखों निर्दोष लोगों की जान ले ली और जर्मनी पर भय और अत्याचार की एक स्याह छाया फैल गई।
अपनी सत्ता की ऊंचाइयों पर होने के बावजूद हिटलर का जीवन पूरी तरह से संघर्षों और जटिलताओं से भरा था। इसी जीवन में उसकी एकमात्र साथी थी ईवा ब्राउन, जो उसकी कठिनाइयों में हमेशा उसके साथ रही। परंतु उनका प्रेम भी एक रहस्यमयी और दुख भरा था। अपने जीवन के अंतिम क्षणों में ही हिटलर ने ईवा से विवाह किया, लेकिन इस विवाह का सुख भी बहुत अल्पकालिक था। उन्नीस सौ उनतालीस में पोलैंड पर आक्रमण कर हिटलर ने द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत की। पहले ही वर्ष में जर्मनी ने कई देशों पर विजय प्राप्त कर ली, लेकिन 1941 में सोवियत संघ पर हमला करना हिटलर की सबसे बड़ी भूल साबित हुई। युद्ध की आग में झुलसते हुए उसकी शक्तियां कमजोर होने लगीं। मित्र देशों की सेनाओं का दबाव बढ़ता गया और अंततः 1945 में सोवियत सेनाएं बर्लिन में प्रवेश कर गईं। अप्रैल 1945 की एक रात, जब सोवियत सैनिक बर्लिन के बहुत नजदीक पहुंच चुके थे, हिटलर ने अपने बंकर में ईवा ब्राउन से विवाह किया और कुछ ही घंटों के भीतर आत्महत्या कर ली। यह एक ऐसे तानाशाह की कहानी का अंत था जिसने एक समूचे राष्ट्र को अपने सपनों की भेंट चढ़ा दिया। उसका पतन भी उतना ही भयावह था जितना उसकी सत्ता का उभार था। हिटलर की कहानी हमें ये सीख देती है कि अत्यधिक अहंकार, कट्टरता और तानाशाही का अंत सदा विनाश में होता है। उसका जीवन और उसकी सोच, जो कभी उसे सत्ता के शिखर तक पहुंचाने में सहायक थी, अंततः उसे और उसकी विचारधारा को मिट्टी में मिला दिया। उम्मीद है इस कहानी के माध्यम से हमने आपको इतिहास के उन अनदेखे पहलुओं से रूबरू कराया जो हिटलर के जीवन और उसकी नीतियों से जुड़े हैं। हमारे चैनल Nabh Arsh Gyan Kunj को देखना जारी रखें, जहां हम इतिहास, विज्ञान और ज्ञान की अनमोल कहानियां आपके सामने लाते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।